Hello everyone, welcome to my channel. आज मैं आप लोगों को pankaj tripathi जो फेमस actor हैं उनका portrait charcole pencil से बनाकर दिखाऊंगा और उस पर शेडिंग करके भी दिखाऊंगा। आप लोग वीडियो को पूरा देखिएगा, स्किप मत करिएगा, जिससे आपको आसानी से portrait बनाना और उस पर शेडिंग करना आ जाएगा। और जो लोग चैनल पर नए हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक करिए, कमेंट करिए और वीडियो को शेयर करिए। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं portrait विद शेडिंग।
सबसे पहले आप फेस का स्ट्रक्चर draw कर लीजिए। अगर आपको फेस का स्ट्रक्चर draw करना नहीं आता है तो मैं ऊपर आई बटन पे वीडियो का लिंक दे दूंगा, आप वहां पर जाके देखिए और आसानी से आप फेस का स्ट्रक्चर draw करना सीख सकते हैं। तो फेस का स्ट्रक्चर पहले draw करेंगे, जहाँ पर आई होगी, जहाँ पर नोज़, जहाँ पर लिप्स, वहाँ पर सारे पॉइंट लगा लेंगे हम। अब हम सबसे पहले आई की drawing बनाएंगे। अब सेकंड आई की drawing को हम draw करेंगे। फेस के जो फीचर्स हैं उन सब फीचर्स को हम draw कर लेंगे। नोज़ को हमने draw कर लिया। इसके बाद लिप्स की drawing को draw किया। अब हम फेस का जो स्ट्रक्चर है उस पर जहाँ पे डेप्थ है उस पार्ट को हम डार्क करते हुए draw कर लेंगे। ईयर की drawing को भी draw करेंगे। डिटेल्स भी साथ साथ draw करते जाएंगे, छोटे छोटे जो डिटेल्स हैं क्योंकि शेडिंग करने में आसानी रहे। अब हेयर को भी drawing बना लेंगे। अब बियर्ड की drawing को भी हम बना लेंगे डिटेल्स के साथ। जब भी drawing को बनाएंगे तो उसको डिटेल्स के साथ बनाना ज़रूरी है क्योंकि शेडिंग करने में आपके लिए आसानी रहेगी। अब हम शेडिंग को स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले आई की drawing पे शेड करेंगे हम। जहाँ पर लाइट है सबसे पहले लाइट शेड करेंगे और जहाँ पे डार्क है उस पार्ट में हम डार्क शेड कर लेंगे और दोनों शेड को आपस में हम पेंसिल को धीरे-धीरे उसको draw करते हुए, शेड करते हुए उसको मिक्स करेंगे। और शेडिंग में हमेशा जो पार्ट लाइट है और जहाँ पे डार्क शेड है उन दोनों को देखते हुए शेड करेंगे।
आपकी portrait में किस डायरेक्शन में लाइट आ रही है उस डायरेक्शन के अपोजिट डायरेक्शन से हम शेड को स्टार्ट करेंगे, जिससे कि आपके portrait में लाइट और डार्क शेड आपको दिखाई दे और portrait में लाइट और डार्क शेड बनकर आ भी जाए। लाइट शेड होने के बाद डार्क शेड करेंगे, फिर उसके बाद हम डिटेल्स भी draw करेंगे। अब नोज़ पर हम शेड करेंगे। नोज़ में जो पार्ट डार्क है, डेप्थ में है, उसको पहले डार्क कर लेंगे, फिर उसके बाद हल्की पेंसिल से धीरे धीरे उसको हम शेड करेंगे। नोज़ में हमेशा ऊपर एक हाईलाइट पड़ती है, तो हाईलाइट टोन को हमेशा छोड़ देंगे, उसको शेड नहीं करेंगे। और नोज़ के नीचे डेप्थ रहेगी तो उस डेप्थ को भी हम डार्क करेंगे। अब फेस में किस डायरेक्शन में लाइट आ रही है उसके अपोजिट डायरेक्शन में उसको हम डार्क कर देंगे। अब हेयर में drawing को डिटेल्स करेंगे। हेयर की जो drawing है जहाँ पे हम डेप्थ होते हैं ना वहाँ पे डार्क करेंगे और जो पार्ट पे लाइट पड़ेगी उस पार्ट को हम छोड़ते जाएंगे, जिससे कि हेयर में लाइट और डार्क का शेड आपको दिखाई देगा। और डेप्थ के लिए थोड़ा उसको और डार्क कर देंगे। अब हेयर की drawing में भी हम जो पार्ट डार्क है उसको डार्क और जो पार्ट लाइट है उसको लाइट करेंगे। अब लिप्स की drawing में शेड करते हैं। अब इसके बाद जो आपका बियर्ड की drawing है उसमें भी हम शेड करेंगे। बियर्ड में जहाँ पे शेडो पड़ रही होगी, जहाँ पे डार्क होगा, उस पार्ट पे डार्क करते जाएंगे, जिससे आपकी बियर्ड भी बन जाएगी आसानी से। डिटेल्स के लिए आपको बस ध्यान देना है, जो पार्ट लाइट है उस पर लाइट पेंसिल शेड करना है और जहाँ पे डार्क है वहाँ पे डार्क पेंसिल शेड करना है। और पेंसिल को बहुत हल्के हाथों से चलाना है जहाँ पे लाइट पार्ट होगा। और जो पार्ट डार्क दिखे आपको उसको हम डार्क कर देंगे और फिर लाइट और डार्क की तरफ शेड करते जाएंगे। और जब लाइट और डार्क की तरफ शेड हो जाएगा आपका, उसके बाद हम धीरे-धीरे हल्के हाथों से उसको हम शेड को मिक्स करते जाएंगे।
charcole pencil हल्के हाथों से चलाने से लाइट चलेगी और उस पर प्रेशर देंगे तो वो डार्क चलेगी। तो आपको जहाँ लाइट करना है वहाँ पे हल्के हाथों से यूज़ करिएगा और जहाँ पे डार्क करना है वहाँ पे प्रेशर देके यूज़ करिएगा।
और जो लोग चैनल पर नए हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और वीडियो अच्छा लगा करे तो लाइक करिए, कमेंट करिए और वीडियो को शेयर करिए। और इसी तरीके से आप लोग charcole pencil से portrait पर शेड करिएगा, जिससे कि आप आसानी से portrait पर शेडिंग करना सीख जाएंगे। Portrait वर्क कंप्लीट हो चुका है। वीडियो देखने के लिए थैंक यू। मिलते हैं अब आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो पर।